दोस्तों, कल्पना कीजिए कि आपके पास एक जादुई छड़ी है जो आपको पिंपल्स, दाग धब्बे, मोटापा, आपके पेट से रिलेटेड समस्याएं जैसे गैस है, कब्ज है, ऐसी सारी समस्याओं से छुटकारा दिला सकती है। तो क्या आप उस छड़ी का उपयोग करना चाहेंगे? जी हाँ, आज मैं आपको ऐसे ही जादुई एक ट्रिक आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं जो सिर्फ 21 दिन में आपका जीवन बदल सकती है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, केवल 21 दिन में। और ये इतना साधारण, इतना सिंपल सा उपाय है जो ना सिर्फ आपकी त्वचा को चमकदार बना सकता है बल्कि आपके शरीर को भी बहुत ही ज़्यादा स्वस्थ रखने में, स्वस्थ बनाने में बहुत महत्वपूर्ण है। और सबसे खास बात इस ट्रिक की यह है कि ये बहुत ही आसान है, बिल्कुल भी ये कठिन नहीं है, बहुत ही सिंपल तरीका है। और इस तरीके को, इस उपाय को मैं कहता हूँ सही तरीके से पानी पीने का उपाय। जी हाँ, इस सही तरीके के पानी पीने के ट्रिक को अगर आप सीख गए, इस टेक्निक को अगर आप सीख गए तो आपकी लाइफ डेफिनेटली बदलने वाली है। तो आइए मेरे साथ जानते हैं इस वीडियो में कि कैसे गलत तरीके से अगर आप पानी पिएंगे तो इससे आपके शरीर का नुकसान हो सकता है। और फिर हम जानेंगे उस विज्ञान के बारे में, उस सही तरीके के बारे में, छोटे-छोटे बदलाव के बारे में। और यकीन मानिए, इन छोटे-छोटे बदलाव को अगर आप अपने जीवन में इस्तेमाल करेंगे तो चमत्कार होगा। और इसीलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एक-एक बात आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरे वीडियो को आपने ज़रूर देखना चाहिए। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका डॉक्टर टोंगसे होमिओपॅथी पे। सबसे पहला काम कीजिए, नीचे बटन है दबा दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि और नए और अच्छे वीडियो सबसे पहले आप देख सके। शुरुआत करते हैं कुछ पकड़ के, लेकिन घबराइए नहीं, किसी चीज़ को नहीं बल्कि उस गलत आदत को आपको पकड़ना है। ऐसी सात गलत आदतों के बारे में बताऊंगा जो काफ़ी लोगों को होती है। क्या आपको भी इसमें से कोई गलत आदत है? उसे पहले पकड़ेंगे। कमेंट बॉक्स में भी मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए कि वो कौन सी गलत आदत है जिसे आपने पकड़ा है, ताकि इसे हम चेंज कर सके, बदल सके। फटाफट समझते हैं। पहली गलत आदत है खड़े होकर फटाफट पानी पीना। भैया, कुछ लोग ऐसे पानी पीते हैं जैसे सालों से प्यासे हो, काफ़ी दिनों से उन्होंने पानी ही नहीं पिया हो। कुछ लोग तो बॉटल लगाते हैं मुंह पे, गटागट पीना शुरू कर देते हैं। क्या आप जानते हैं, ऐसा अगर आप पानी पिएंगे तो इससे आपका पाचन तंत्र यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम, उसके ऊपर अचानक से दबाव होने लगता है और शरीर में आपके टॉक्सिन्स जमा हो सकते हैं। दूसरी गलत आदत होती है बहुत ज़्यादा ठंडा पानी पीने की आदत। जी हाँ, ठंडा पानी आपके पाचन के जो एंजाइम्स होते हैं, जिसे हम कहते हैं डाइजेस्टिव एंजाइम्स, उसको धीमा कर देता है और जिसकी वजह से आपका भोजन सही तरीके से पच नहीं पाता है। साथ ही जब आप ठंडा पानी पीते हैं तो हमारी जो ब्लड वेसल्स यानी कि रक्त वाहिनियाँ होती है वो भी संकुचित हो जाती है और जिसकी वजह से ब्लड सर्कुलेशन भी प्रभावित हो जाता है।
खराब रक्त संचार से आपके त्वचा को ऑक्सीजन जो मिलना चाहिए, जो न्यूट्रिशन पोषण मिलना चाहिए, वो पहुंच नहीं पाता है और जिसकी वजह से त्वचा की जो गुणवत्ता है वो कम हो जाती है और फिर पिंपल्स की समस्या बढ़ जाती है। तीसरी गलत आदत होती है खाने के तुरंत पहले या फिर तुरंत बाद बहुत सारा पानी पी लेना, जो आपके पाचन क्रिया को कमज़ोर करता है और मोटापा बढ़ सकता है। चौथी गलत आदत है बहुत सारा पानी एक ही बार में पी लेना। इससे आपका शरीर पानी को ठीक से एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है, अवशोषित नहीं कर पाता है और पाचन तंत्र पर इसका बुरा असर पड़ सकता है। पांचवी गलत आदत होती है बहुत कम पानी पीना। कुछ लोग पानी ही कम पीते हैं और जिसकी वजह से उन्हें डिहाइड्रेशन हो सकता है, कब्ज से संबंधित समस्याएं या डाइजेशन से संबंधित समस्याएं भी हो सकती है। छः नंबर की गलत आदत है सोते समय बहुत ज़्यादा पानी पीना। इससे आपको रात में बार-बार पेशाब जाने के लिए उठना पड़ेगा, आपकी नींद भी डिस्टर्ब हो सकती है। सातवीं गलत आदत है सिर्फ भोजन के समय ही पानी पीना। जी हाँ, कुछ लोग पूरे दिन भर पानी नहीं पीते, सिर्फ भोजन के समय बहुत ज़्यादा पानी पी लेते हैं, जिससे उनके शरीर में टॉक्सिन जमा हो सकता है। आठवीं गलत आदत है जोरदार एक्सरसाइज करने के बाद, यानी कि हेवी एक्सरसाइज करने के बाद तुरंत ठंडा पानी पी लेना। आपकी प्यास बढ़ जाती है और इसीलिए कुछ लोग तुरंत बॉटल मुंह को लगा देते हैं। इससे आपके डाइजेशन पे और आपके मसल्स के ऊपर, मांसपेशियों के ऊपर भी नेगेटिव प्रभाव हो सकता है। इसमें से कौन सी ऐसी आदत है जो आपने पकड़ी है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। अभी हम जानने वाले हैं कि इन आदतों की वजह से आपको क्या-क्या नुकसान हो सकता है और कौन से वो सही तरीके हैं पानी पीने के और कौन सा वो 21 दिन का चैलेंज है जिसे अगर आप लेंगे तो आपका जीवन पूरी तरह से बदल सकता है। गलत तरीके से अगर आप पानी पीते हैं तो इससे काफ़ी नुकसान आपके शरीर को हो सकते हैं। इसका पहला नुकसान है पिंपल्स और दाग धब्बे। जी हाँ, सही समय पर और सही तरीके से अगर आपने पानी नहीं पिया तो आपके शरीर के अंदर टॉक्सिन्स यानी कि विषैले पदार्थ जमा हो जाते हैं और जिसकी वजह से आपके स्किन की जो समस्या है, स्किन प्रॉब्लम्स है, वो बढ़ जाते हैं, पिंपल्स आपके चेहरे पे आ सकते हैं। देखिए, जब भी आपका पाचन तंत्र सही तरीके से काम नहीं करता है तो शरीर में टॉक्सिन्स जो है वो जमा हो जाते हैं और यही टॉक्सिन्स त्वचा के माध्यम से बाहर निकालने का प्रयास करते हैं और जिसकी वजह से पिंपल्स आते हैं या फिर बाकी की स्किन से रिलेटेड समस्याएं हो सकती है। कुछ अध्ययनों से ऐसा भी पता चला है कि ठंडे पानी से आपका जो डाइजेस्टिव, अ, जूस है, जिसे हम पाचन रस कहते हैं, और जो एंजाइम्स होते हैं उनका जो काम है वो भी प्रभावित होता है। दूसरा नुकसान इससे आपको होता है वो होता है डाइजेशन से रिलेटेड समस्याएं, कब्ज और गैस। जी हाँ, पर्याप्त मात्रा में पानी न पीने से आपका डाइजेशन धीमा हो सकता है, जिससे कब्ज और गैस जैसी समस्याएं हो सकती है। तीसरा नुकसान होता है आपका वेट बढ़ेगा, मोटापा आ सकता है। जी हाँ, खाने के बाद तुरंत अगर आप पानी पीते हैं तो इससे भी आपका पाचन तंत्र कमज़ोर हो जाता है और शरीर में फैट जमा होने लगता है, जिससे आपका मोटापा भी बढ़ सकता है।
चलिए अब समझते हैं सबसे ज़रूरी बात, पानी पीने का सही तरीका क्या है। बस चार बातों को आपको फॉलो करना है और 21 दिन तक फॉलो करना है। 21 डे चैलेंज को अगर आप लेते हैं, 21 दिन को अगर आप फॉलो करते हैं इन चार आदतों को, तो ये आपकी हमेशा की आदत बन जाएगी। आपका डाइजेशन भी अच्छा हो जाएगा, पाचन भी अच्छा हो जाएगा। तो क्या आप इस चैलेंज को लेने के लिए तैयार है? अगर यस तो मुझे कमेंट में यस I am ready ये ज़रूर लिख के बताइए, ताकि मैं भी समझ सकूं कि मेरी बात आपके दिल तक पहुंच रही है। चलिए जानते हैं चैलेंज की चार महत्वपूर्ण बातें। पहली बात है, सुबह उठकर सबसे पहले एक ग्लास गुनगुना पानी आपने पीना है। सिंपल सी आदत है, क्या आप इस आदत को अपने अंदर डालना चाहते हो? सुबह उठते ही हमारे शरीर को एक ग्लास गुनगुना पानी चाहिए होता है। इससे आपका मेटाबॉलिज्म जो है वो अच्छा होता है और आपके शरीर के जो टॉक्सिन्स है वो बाहर निकल जाते हैं। आपके शरीर को डिटॉक्सिफाई करने का ये बढ़िया, सबसे अच्छा और सबसे असरदार तरीका है। नंबर दो, दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, खाने के 30 मिनट पहले और एक घंटे बाद पानी आपको पीना है। यानी कि खाना खाने के दौरान पहले 30 मिनट और बाद में एक घंटे तक आपको पानी नहीं पीना चाहिए। खाना खाने के ठीक पहले और तुरंत बाद पानी पीने से आपका जो डाइजेशन है, आपकी जो पाचन क्रिया है वो कमज़ोर होने लगती है, स्लो होने लगती है और जिसकी वजह से आपका खाना अच्छे से पाचन नहीं हो पाता है। तो ये भी एक आदत आपको चेंज करनी है। चलिए अब जानते हैं तीसरी लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण आदत, और ये आदत भी आपने खुद के अंदर इनकलकेट करना है, और वो आदत है छोटे-छोटे घूंट में पानी पीने की आदत। याद रखिए, पानी पीना नहीं है बल्कि खाना है, आराम से पानी पीना है, एक एक घूंट पानी पीना है। इससे होगा क्या? इससे ये होगा कि आप जो पानी पी रहे हैं वो आपके शरीर को बेहतर तरीके से एब्जॉर्ब करने में मदद मिलेगी, अवशोषित करने में मदद मिलेगी, जिससे आपका पाचन भी अच्छा होगा और काफ़ी समस्याओं से आप राहत पा सकेंगे। अब जानते हैं आखिरी लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट आदत, चौथी आदत, और वो है बैठकर पानी पीना है। आज के बाद याद रखिए, आपको खड़े होकर पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है, क्योंकि इससे आपके जॉइंट्स के ऊपर, आपके जोड़ों के ऊपर बुरा असर पड़ सकता है। बैठकर पानी पीने से सही तरीके से वो पेट में जाएगा और शरीर को बहुत अच्छा इससे फ़ायदा मिलेगा। तो देर किस बात की है, आज से ही शुरू करते हैं इस 21 दिन के चैलेंज को। और हाँ, 21 दिन के बाद भी आपको क्या फ़ायदा हुआ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, ताकि मैं भी समझ सकूं कि इस चारों चीज़ों से आपको बहुत बेनिफिट मिला है। और एक काम कर दीजिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों तक व्हाट्सएप ग्रुप पे ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि वो लोग भी इस तरह से 21 दिन का चैलेंज ले सके और उनकी लाइफ से भी काफ़ी बीमारियों को वो भगा सके। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखिए। धन्यवाद।